हाई गाईज वेलकम बेग पो मैं चैनल आज मेरे बास RS200 आई है तो उसमें क्या प्रॉब्लम हो रहा है आपको बताने वालो इसके प्रॉब्लम का प्रॉब्लम आ रहा था तो फ्यूल पंप इसका गया है बहुत ही स्लो वर्किंग हो रहा है उसके कारण इसमें पिकप नहीं म कैसा प्रोसेजर है वो बताने वालो आपको इस वीडियो में पहले तो इसका सीट पूल लेंगे फिर इसके बाद इसका टैंक टैंक निकलने के लिए चार एल लेंग की एक, दो तीन, चार और इधर के साइड दो पॉल्ट निकल लेने पैनल के और फिर लेंगे ज डिया तो प्रिट टैंक के तीन बोल्ड फोल लेंगे बारा नमबर के इसका के वायर निकल लेंगे अपने टाकी निकल ली ए फ्यूल पंप खुलने से पहले टाकी खाली कर लेंगे, मैंने तो पहले टाकी खाली कर दिया था, फ्यूल निकाल दिया था इसका इसका ग्राइब कुलने निकाल लिए यह मोटर होता है और यह जो है यह फिल्टर है, यह देख सकते आप और यह जो है फ्यूल आउटलेट पाइप है, ज्याधा प्रेशर होने पे फ्यूल इसमें से बाहर आजाता है कि और यह निचे का जो है यह फुल फिल्टर कर लो है दो सब्सक्राइब कि तो Seid beetje made इस में यह कम चेंज करने वाला है कि इसे फुल फॉल पांस को लुटर सब्सक्राइब को प्रेशर करके इंजेक्टर पर प्रेशर करता है यह पन्यार्य परके तो चेंज कर लेते हैं फटापट तर्वें इसमें में इंस्ट्राल करने वाला हुए मोटर, इसमें किट में जो आता है ये मोटर और उसका ये फिल्टर अभी उसमें इंस्टाल करने वालों यह दो चीज देख सकते हैं यह मोटर इंस्टाल करने के लिए सोल्डर करना बढ़ता है तो मैं इलेक्रिशन के पास आया हूँ सोल्डरिंग करवाने लिए आरे वाल रांडर है बोल देंगा ऐसा बोल देनेगा अग्राइब आप्ड़ता अपने दोड़ा पो यह कर रही आँ सो नया पंप बिटा लिए इसको सॉल्डरिंग कर दोना इस इस अधिस पिंदल दिया ना अधिस को बढ़ता दी हगा कि अपना फिनिश हो गए दोनों वायर शोल्डर हो गए अभी इसे प्रिटिंग करना है कि अपना उप अभी को अभी कि अपना फिर आई ना भाय कि अपना फिर आई कि अए अपनाओ क्टछ दो एंट जो गैसा मारी इंस्टलेशन फिनिश को घी हो गी ही इसमें अभी परफोर डालेंगे एक लेड तरद कि अभी इसको स्टार्ट करके देख लेंगे उन पाइर इसे नोगी नहीं इस तो मेरे चैनल को मेकेनेज राइडर को आठाट